Like, share and comment. To subscribe this channel, please press the bell icon.
जैसे जैसे दिल्ली के चुनाव नज़दीक आते जा रहे हैं तो नई नई पार्टियां भी नज़र आने लगी है। ऐसे ही एक और नई पार्टी जनता ब्रिगेडर पार्टी का गठन हुआ, जिसने दिल्ली के प्रेस क्लब में प्रेस कॉन्फ्रेंस की और जनता ब्रिगेडर पार्टी ने दिल्ली की 70 की 70 सीटों पर अपने उम्मीदवार उतारने की घोषणा कर दी। हमने जनता ब्रिगेडर पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष पूरनचंद आर्य, महासचिव विनय शर्मा से बात की। जनता ब्रिगेड पार्टी आज उसकी यहाँ पे स्टार्टिंग आपने की प्रेस क्लब में, और शायद आप राष्ट्रीय के अध्यक्ष भी हैं, तो क्या कहना चाहेंगे?
जी जी जी।
जैसे हम देख रहे हैं जो फौजी भाई हैं, सारे फौजी भाइयों को लेकर आप आगे बढ़ना चाह रहे हैं,
मैं बहुत स्पष्ट तरीके से कहना चाहूँगा, जनता ब्रिगेड पार्टी रिटायर्ड फौजियों द्वारा आम जनता के लिए एक आगाज़ है और सकारात्मक राजनीति का, अनुशासनात्मक राजनीति की हम शुरुआत कर रहे हैं। दिल्ली विधानसभा इलेक्शन से हम सभी 70 सीटों पर एक साथ आ रहे हैं और जनता ब्रिगेड पार्टी का एक ही लक्ष्य है, सकारात्मक राष्ट्रहित में जो भी संभव होगा हम करेंगे। ना कोई वादा, एक ही इरादा, जो जनता के लिए अच्छा है, जो नियम है, कानून है, उसके अंतर्गत जो भी पॉसिबल होगा हम सारे देश के लिए, जनता के लिए और दिल्ली की जनता के लिए जी भर के करेंगे और अनुशासनात्मक तरीके से करेंगे।
तो फौजियों को एक पार्टी बनाने की क्या जरूरत पड़ी?
फौजियों को पार्टी बनाने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी आज के समय में। हमारे रिसर्च और सर्वे के आपने वीडियो देखे जिसमें क्लियर कट आज की डेट में नेताओं पर जितना भरोसा जनता को है, आप और हम अच्छे से जानते हैं। अब मात्र एक फौजी बचा है जिस पे जनता दिल से, मन से सिर्फ भरोसा कर रही है कि जैसे ये सरहद की रक्षा करते हैं, अब आकर देश के अंदर ये विधानसभा और संसद की भी रक्षा करेंगे। इसी मकसद के साथ, इसी इरादे के साथ ये जनता ब्रिगेड पार्टी उतरी है।
तो इसमें जो आपकी पार्टी बनी, इसमें कौन कौन से सैनिक या सभी सैनिक?
पूरी पैरामिलिट्री डिफेंस फोर्सेस के सब मिले जुले सैनिक है और साथ में जनता के कर्मठ और ईमानदार लोगों को भी हम साथ ले रहे हैं। विशेष हम इसके अंदर शहीद की विधवाओं को भी कैंडिडेट के तौर पर खड़ा करने वाले हैं।
तो सर, देश की जनता को क्या मैसेज देना चाहेंगे?
एक ही मैसेज देना चाहूंगा देश की जनता को कि जो आपको अच्छा लगता है, आपके मन में जो आपको सही लगे और आपको लगता है कि हम फौजी भाई रिटायरमेंट के बाद भी उसी दमखम के साथ आपकी सेवा कर सकते हैं, तो हमें अवश्य मौका दें। हम जैसे सरहद पे मरने को तैयार थे, आज भी उसी तरह से आपकी देश की जनसेवा के लिए मरने को तैयार हैं।
जी, thank you.
जी सर, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम विनय शर्मा है।
जी, जैसे हम देख रहे हैं जनता ब्रिगेड पार्टी आज यहाँ पे एक शुरुआत की गई दिल्ली के प्रेस क्लब में, तो क्या मैसेज आप देना चाह रहे हैं आज प्रेस क्लब की जनता को?
जी। जनता ने जो प्यार और सम्मान हमें दिया है, बस आगे भी वो अपना प्यार, सम्मान और आशीर्वाद हमको दे।
क्या सर ये 2020 है, दिल्ली में कितनी सीटों पर आप कैंडिडेट उतारे?
देखिए, अभी तो 70 सीटों पर हैं, जो भी है सभी सीटों पर हम लोग
तो उसमें 70 सीटों पर सभी फौजी होंगे या आम जनता में से भी कोई होगा?
समन्वय होगा, फौजी भी होंगे, शहीदों की विधवाओं को भी एक चांस देने की कोशिश की जाएगी, अच्छे लोगों को भी मौका दिया जाएगा।
अच्छा सर, जैसे आपने कहा शहीदों की विधवाओं को भी चांस, तो महिलाओं को कितने परसेंट इसमें भागीदारी दे रहे हैं?
देखिए, अभी तो हमारा संगठन खड़ा हो रहा है, धीरे धीरे महिलाएं भी जुड़ रही हैं, आगे आगे जिस तरीके से प्रगति होगी आपको बता दिया जाएगा उसमें।
आज़ाद तोमर की रिपोर्ट, हर खबर दिल्ली।
Like, share and comment. To subscribe this channel, please press the bell icon.